हेलो दोस्तो आज हम बात करेंगे डियार एपीजे अब्दुल कलाम जिन्हें भारत के मिसाइल मैन के रूप में भी जाना जाता है भारतिय इतिहास में सबसे प्रतिष्ठित व्यक्तियों में से एक हैं। वह एक वैज्यानिक, शिक्षक और लेखक थे जिन्होंने अपना जीवन भारत में विज्ञान और प्रौध्योगी की के विकास के लिए समर्पित कर दिया। दो कलाम की सफलता की कहानी ने दुनिया भर के लाखों लोगों को प्रेरित किया है। शुरुआत से लेकर भारत के राष्ट्रपती बनने तक उन्होंने दिखाया की कड़ी मेहंत, समर्पन और कभी हार न मानने वाले रवये से कुछ भी संभव है। प्रारमभिक जीवन और शिक्षा। दो एपीजे अब्दुल कलाम का जन्म 15 अक्टूबर 1931 को भारत के तमिलनाडु के एक छोटे से शहर रामेश्वरम में हुआ था। वह एक मुस्लिम परिवार में पांच भाई भनों में सबसे छोटे थे। उनके पिता एक नाव मालिक थे और उनकी मा एक ग्रिहिनी थी। एक विनम्र प्रिष्ठ भूमी से होने के बावजूद दॉक्टर कलाम में छोटी उम्र से ही ज्यान की प्यास थी। उन्होंने रामेश्वरम प्राथमिक विद्यालय और रामनाथ पुरम में श्वाट्ज उच्च माध्यमिक विद्यालय में अपनी प्रारंभिक शिक्षा पूरी की। अपनी माध्यमिक शिक्षा पूरी करने के बाद, उन्होंने भौतिकी का अध्ययन करने के लिए तिरुचिरापली के सेंट जोसेफ कॉलेज में दाखिला लिया। हालांकि वह सिर्फ सनातक की डिग्री से संतुष्ट नहीं थे, इसलिए उन्होंने आगे की पढ़ाई करने का फैसला किया। उन्नीस सो पचपन में डॉक्टर कलाम ने मदरास विश्व विद्याले से भौतिकी में सनातक की उपाधी प्राप्त की और उन्नीस सो सक्तावन में वे एरोस्पेस इंजिनेरिंग का अध्ययन करने के लिए मदरास प्रोध्योगी की संस्थान चले गए। यहीं पर उन्होंने रॉकेट इंजिनेरिंग में रुची विक्सित की और इसे अपने करियर के रूप में आगे बढ़ाने का फैसला किया। विज्यान और टेकनोलोजी में करियर विज्यान और टेकनोलोजी में डॉक्टर कलाम का करियर 1960 के दशक में शुरू हुआ जब वे एक वैज्यानिक के रूप में रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन DRDO में शामिल हुए। वह पहली स्वदेशी निर्देशित मिसाइल प्रित्वी के विकास में शामिल थे जिसे 1988 में सफलता पूर्वक लॉंच किया गया था। उन्होंने बैलिस्टिक मिसाइलों की अगने श्रिंखला के विकास में भी महत्वपूर्ण भूमी का निभाई थी। 1992 में डॉक्तिर कलाम भारत के प्रधान मंत्री के मुख्य वैग्यानिक सलाहकार बने और 1999 में उन्हें भारत सरकार के प्रधान वैग्यानिक सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया। अपने कार्यकाल के दौरान उन्होंने भारत के नागरिक अंतरिक्ष कार्यक्रम और सैन्य मिसाइल विकास कार्यक्रमों में महत्वपूर्ण योगदान दिया विध्यान और प्रोध्योगी की में डॉक्टर कलाम के योगदान को राश्ट्रिय और अंतरराश्ट्रिय स्तर पर मान्यता मिली उन्हें पद्मभूशन, पद्मविभूशन और भारत रत्न सहित कई पुरसकार मिले जो भारत का सर्वोच नागरिक सम्मान है एक वैज्यानिक के रूप में अपने काम के अलावा डॉक्टर कलाम एक शिक्षक और सनरक्षक भी थे उन्होंने भारतिय प्राध्योगी की संस्थान, IIT, दिल्ली, बनारस हिंदू विश्वविद्याले और अन्ना विश्वविद्याले सहित कई विश्वविद्यालियों में पढ़ाया उन्होंने विज्ञान, प्रोध्योगी की और आध्यात मिक्ता पर कई पुस्तके भी लिखी प्रेसीडेंसी 2002 में डॉक्टर कलाम के जीवन में एक नया मोर आया जब उन्हें ततकालीन सत्तारूड भारतिय जनतापार्टी, भाजपा, ग्वारा भारत के राष्ट्रपती पद के लिए नामांकित किया गया उन्हें 25 जुलाई 2002 को भारत के राश्ट्रपती के रूप में चुना गया और 25 जुलाई 2007 तक इस पद पर रहे राश्ट्रपती के रूप में अपने कार्यकाल के दौरान डॉक्तर कलाम ने विशेश रूप से युवा लोगों के बीच विद्ध्यान और टेक्नोलोजी को बढ़ावा देना जारी रखा उन्होंने नवाचार और उद्यमशीलता को प्रोचसाहित करने के लिए कई कार्यक्रम शुरू किये जैसे की पूरा ग्रामेन ख्षेत्रों में शहरी सुविधाएं प्रदान करना कार्यक्रम दॉक्तर कलाम अपनी सादगी, विनमर्ता और पहुच के लिए जाने जाते थे उन्हें अक्सर लोगों के राष्ट्रपती के रूप में संदर्भित किया जाता था क्योंकि जन्ता के साथ उनके घनिष्ट संबंधने देश में सर्वोच पद पर रहते हुए भी उनके डाउन टू अर्थ व्यक्तित्व को बनाये रखा परंपरा डौक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की विरासत दुनिया भर के लोगों को प्रेरित करती है वह एक सच्चे दूरदर्शी थे जिनका मानना था कि सामाजिक और आर्थिक विकास के लिए विज्ञान और प्रोध्योगिकी का उप्योग किया जा सकता है उन्होंने अपना जीवन इस उद्देश के लिए समर्पित कर दिया और उनके योगदान ने भारत के विकास पर स्थाई प्रभाव छोड़ा है दौकलाम की जीवन गाथा भी कड़ी महंत और द्रिड़ता की शक्ती का एक वसीयत नामा है वह एक विनम्र प्रिष्ठ भूमी से आये और रास्ते में कई बाधाओं का सामना किया लेकिन उन्होंने कभी हार नहीं मानी उनकी सफलता की यात्रा उन सभी के लिए प्रेना का स्रोत है जो अपने सपनों को हासिल करना चाहते हैं डॉक्टर कलाम शिक्षा के भी प्रबल पक्षधर थे उनका मानना था कि शिक्षा मानव क्षमता को अनलोक करने और सामाजिक प्रक्ती को बढ़ावा देने की कुझी है उन्होंने अक्सर शिक्षा के महत्व के बारे में बात की विशेश रूप से विज्ञान और प्रोध्योगी की के ख्षेतर में और युवाओं को इन ख्षेतरों में करियर बनाने के लिए प्रोध साहित किया की स्मृती में कई शैक्षनिक संस्थान और कार्यक्रम स्थापित किये गए हैं जैसे उत्तर प्रदेश में एपीजे अब्दुलकलाम तक्नीकी विश्व विद्याले मेगाले में डॉक्तर एपीजे अब्दुलकलाम विज्ञान और प्रोध्योगी की विश्व विद्याले और एपिजे अब्दुल कलाम Ignite Awards जो नवाचारों को मान्यता देते हैं. दो एपिजे अब्दुल कलाम का प्रेरक जीवन डॉक्टर एपिजे अब्दुल कलाम का जीवन और उपलब्धिया दुनिया भर के लोगों को प्रेरित करती रहती है. वह एक सच्चे देश भक्त थे जिन्होंने अपना जीवन भारत में विज्ञान और प्रोध्योगी की के विकास के लिए समर्पित कर दिया उनके योगदान ने देश के विकास पर एक स्थाई प्रभाव छोड़ा है विशेश रूप से मिसाइल प्रोध्योगी की और अंतरिक्ष अन्वेशन के खेत्र में डॉक्टर कलाम की जीवन गाथा भी कड़ी मेहंत, समर्पन और द्रिड़ता की शक्ती का एक वसीयत नामा है रास्ते में उन्हें कई बाधाओं का सामना करना पड़ा, लेकिन उन्होंने कभी हार नहीं मानी उनकी सफलता की यात्रा उन सभी के लिए प्रेना का स्रोत है, जो अपने सपनों को हासिल करना चाहते है दॉक्टर कलाम की विरासत वैग्याने को, प्रोध्योगी की विदो और उद्यमियों की भावी पीधियों को प्रेरित करती रहेगी उनका मानना था कि सामाजिक और आर्थिक विकास लाने के लिए विज्ञान और प्रोध्योगी की का उप्योग किया जा सकता है इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा और पसंद आया तो कृप्या चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों और परिवार के साथ शेयर करें